नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Tv पर। मैं पूनम आपके साथ। भारत के साथ विवाद के बीच मालदीव की टूरिज्म बॉडी ने भारत की ईजमाई ट्रिप कंपनी से मालदीव की यात्रा के लिए फिर से फ्लाइट बुकिंग शुरू करने की अपील की है। Maldives association of tour and travel operators ने कहा, भारतीय हमारे लिए भाई-बहन हैं। उन्होंने कहा, हम ईजमाई ट्रिप से अपील करते हैं कि वो भारत को लेकर दिए गए आपत्तिजनक बयानों पर ध्यान न दें। ये बयान मालदीव के लोगों की भावनाओं को नहीं दर्शाता है। हम इसके लिए माफी मांगते हैं। ईजमाई ट्रिप के सीईओ निशांत पिट्टी को एड्रेस करते हुए मालदीव के एसोसिएशन ने भारतीय पर्यटकों की अहमियत भी बताई। उन्होंने कहा, भारत और मालदीव के बीच गहरी दोस्ती है। हमारे रिश्ते राजनीति से परे हैं। पर्यटन मालदीव के लोगों के जीवन का आधार है। यह सेक्टर हमारी जीडीपी में दो तिहाई से ज़्यादा का योगदान देता है। इस सेक्टर में मालदीव के करीब चवालीस हजार लोग काम करते हैं। इनकी आजीविका टूरिज्म पर ही आधारित है। इस विवाद की वजह से होने वाला नुकसान देश की अर्थव्यवस्था पर गलत असर डाल सकता है। एसोसिएशन ने आगे कहा, भारतीय पर्यटक मालदीव के टूरिज्म सेक्टर की सफलता के लिए बेहद अहम है। पर्यटकों की बदौलत ही मालदीव में गेस्ट हाउस और दूसरी सुविधाएं देने वाले मीडियम स्केल business आगे बढ़ पा रहे हैं। हम बातचीत और एक दूसरे की मदद करने की भावना में विश्वास रखते हैं। अपने लेटर में उन्होंने आगे लिखा, हम दोनों देशों के बीच सकारात्मक भावनाओं को बढ़ावा देने और गलतफहमियों को दूर करने के लिए ईजमाई ट्रिप से मालदीव के लिए सेवाएं फिर से शुरू करने की अपील करते हैं। अपने टूरिज्म सेक्टर के जरिए हम क्षेत्र में शांति और विकास को बढ़ावा देने में अहम भूमिका निभा सकते हैं। दरअसल पीएम मोदी हाल ही में लक्षद्वीप के दौरे पर गए थे। यहां के बीच पर उनकी फोटो सोशल मीडिया पर वायरल हुई थी। इस पर 7 जनवरी को मालदीव के तीन मंत्रियों ने टिप्पणी की थी। उन्होंने पीएम मोदी, भारत और इजरायल के साथ रिश्तों को लेकर आपत्तिजनक शब्दों का इस्तेमाल किया था। मोदी पर आपत्तिजनक टिप्पणियों के बाद भारत में हैशटैग बायकॉट मालदीव ट्रेंड करने लगा। कई सेलिब्रिटीज ने भी सोशल मीडिया पोस्ट पर लक्षद्वीप को खूबसूरत बताते हुए लोगों से यहां टूरिज्म को प्रमोट करने की अपील की। विवाद बढ़ने के बाद मालदीव सरकार ने तीन मंत्रियों को सस्पेंड कर दिया। इस बीच रविवार देर रात ईज माई ट्रिप ने मालदीव की सभी फ्लाइट्स बुकिंग सस्पेंड कर दी थी। कंपनी के को फाउंडर निशांत पिट्टी ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर यह जानकारी दी थी।
वहीं मालदीव के टूरिज्म इंडस्ट्री ने मंगलवार को भारत और पीएम नरेंद्र मोदी के खिलाफ की गई अपनी मंत्रियों की अपमानजनक बयानबाजी की आलोचना की थी। उन्होंने प्रेस रिलीज जारी कर कहा था, भारत हमारा साझेदार है, मुसीबत के वक्त हमारी मदद के लिए सबसे पहले आगे आता है। मालदीव की टूरिज्म इंडस्ट्री में भारत सबसे बड़ा सहयोगी है। हम चाहते हैं कि साझेदारी सदियों तक बनी रहे। हम हर उस एक्शन की कड़ी निंदा करते हैं जिससे दोनों देशों के संबंध बिगड़ सकते हैं।
इसी के साथ बने रहे Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।